नमस्कार दोस्तों, True IAS and PCS में आप सभी का स्वागत है। Vision ias की current affairs की मैगजीन्स में अगला टॉपिक हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं आईआर के कंटेक्स्ट में। दोस्तों, डिस्कशन का नेक्स्ट टॉपिक हमारा Belt and road initiative के कुछ ऑल्टरनेटिव से रिलेटेड है। जैसा कि एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि क्या Belt and road initiative, जो कि china का एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है, जिससे बड़ी सारी कंट्रीज़ को, स्पेशली लो इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज़ को आपत्ति है, तो क्या इसके कुछ और Alternatives हैं, और अगर हैं तो उसके लिए इंडिया के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है। तो आइए एक एक करके सभी एस्पेक्ट को जानते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों ये डिस्कस करते हैं ये न्यूज़ में है क्यों। देखिए, european union का जो यूरोपियन कमीशन है उसने दोस्तों एक स्ट्रैटेजी लॉन्च करी है जिसको हम लोग बोल रहे हैं Global gateway. ये एक european union की एक स्ट्रैटेजी है। तो दोस्तों ये एक european union की मैं आपको बता रहा था कि स्ट्रैटेजी है ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस करने के लिए, और इसका एम ये है कि 2021 से लेकर 2027 तक लगभग 300 बिलियन यूरोज जो हैं वो जमा करे जाएं, ताकि वेरियस कंट्रीज़ में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हैं उनको कैरी कर सकें। अभी तक दोस्तों देखिए होता क्या है, अगर मैं आपको पूरी बात बताऊं, जो china का ये जो Belt and road initiative है, जिसको china ने 2013 में one belt one road initiative के नाम से लॉन्च करा था, ये चाइनीज़ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है, जिसकी वजह से china जो है लैंड एंड सी रूट्स के माध्यम से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर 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 china ऐसा बोलता है कि उसका मकसद है कि वो लिंक करना चाहता है पूरे एशिया को, पूरे अफ्रीका को और पूरे यूरोप को। लेकिन दोस्तों बड़ी सारी कंट्रीज जब china के इस झांसे में आई इस Belt and road initiative को ज्वाइन करने के लिए, तो china ने अपनी औकात जो है वो दिखाई। औकात किस वे में दिखाई, मैं क्या बोलना चाहता हूँ, बात एक्चुअली दोस्तों ये है कि china का ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जिसको हम लोग Belt and road initiative बार बार कह रहे हैं, इससे china जो है कंट्रीज़ को, अभी हम आगे देखेंगे कैसे लोन में फंसा लेता है, डेप्ट ट्रैप में फंसा लेता है और फिर एक पॉलिटिकल लेवरेज की डिमांड करता है, जैसा कि china ने श्रीलंका के साथ हम्बनतोता पोर्ट में करा। अब इससे इंडिया जैसे नेशंस को भी दोस्तों बड़े सारे कंसर्न्स हैं। इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं करा ये कहते हुए कि ये हमारी सॉवरेनिटी को और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को वॉयलेट करता है, क्योंकि china का ये जो स्पेशली लैंड रूट वाला प्रोजेक्ट है जो कि आप देख पा रहे हैं बीजिंग से लेकर टर्की तक चला आ रहा है, तो इस Belt and road initiative में इंडिया के ये कंसर्न है कि एक प्रोजेक्ट china ने लॉन्च करा है पाकिस्तान के मिलकर, जिसको हम लोग कहते हैं china पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब इंडिया का ऐसा ही मानना है कि ये जो प्रोजेक्ट की लाइन है वो पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर गुजरती है, तो china को इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए था।
और दूसरा क्या है कि ये china जो है, इंडिया ऐसा बोलता है कि ये प्रोजेक्ट जो है सिर्फ दिखाने दिखाने भर के लिए है कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग प्रोजेक्ट है। अल्टीमेटली china का जो मकसद निकल कर आ रहा है इस प्रोजेक्ट से वो ये है कि कैसे इंडिया को टारगेट करा जाए, एक जगह जगह से इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डेवलप करके इंडिया को घेरने की स्ट्रेटजी है, जिसको इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स बोलते हैं। आप ये नाम याद रख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिख देता हूँ, इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स इसको बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी। ठीक है, ये china की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी है, जिसको इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स के द्वारा ये बोला जाता है कि ये china की एक रणनीति है इंडिया को हर जगह से घेरने की, अपने स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए। प्रॉपर तरीके से दोस्तों एक बारी बैकग्राउंड के साथ हम लोग समझते हैं। जैसा कि हमने देखा, मैंने आपको बताया belt and road initiative China का जो प्रोजेक्ट 2013 में लॉन्च करा गया था, आज के समय में अगर इसको देखा जाए तो ये सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा ambitious global infrastructure financing project है। china विभिन्न कंट्रीज़ में इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस करता है और डेवलप करता है वर्ल्ड के विभिन्न देशों में। एस्टिमेट्स ये बताते हैं कि जो कुछ आंकड़े निकलकर हमारे सामने आए हैं, belt and road initiative के तहत china ने अभी तक 100 से ज़्यादा कंट्रीज़ में लगभग 2600 प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको कंप्लीट करा है, जिनकी लागत आई है बनाने में जिनको टोटल 3.7 ट्रिलियन डॉलर्स। अब इसमें जो मेन प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट्स थे china के द्वारा जो लॉन्च करे जा रहे थे वो पोर्ट से रिलेटेड थे, रेलवे से रिलेटेड, एनर्जी से रिलेटेड और डिजिटल नेटवर्क से रिलेटेड। अब दोस्तों कुछ इसके बेनिफिट जो हैं, ऑब्वियसली बात है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है तो कुछ बेनिफिट्स तो डेफिनेटली होंगे। तो कुछ पोटेंशियल बेनिफिट्स जो हम इसे देखते हैं कि china के इस प्रोजेक्ट से कुछ बेनिफिट्स जो विभिन्न देशों को मिलेंगे वो ये है कि इससे रीजनल कनेक्टिविटी बढ़ेगी। जैसा कि हमने ऊपर देखा, अगर आप यहाँ पर ऊपर डायग्राम की तरफ देखें, यहाँ पर दोस्तों आप देखिए कि लैंड रूट की मदद से china से होते हुए टर्की तक ये लाइन जो है जाएगी, और ऐसे ही जो है वाटर बेस की जो लाइन है, जो मैरीटाइम रोड जिसको china कहता है, तो आप देखिए वो कितनी सारे इंडियन ओशन के नेशंस को, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ को, इन सबको कनेक्ट कर रही है और कितनी दूर दूर से कनेक्ट कर रही है। तो रीजनल कनेक्टिविटी तो दोस्तों डेफिनेटली इंप्रूव होगी इस प्रोजेक्ट के बदले। अब जब दोस्तों एक प्रकार से जब ये एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि इससे रीजनल कनेक्टिविटी बढ़ेगी, तो ऑब्वियसली बात है नए नए मार्केट को एक्सेस करने की अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो कंट्रीज़ के सामने आएगी, जिसकी वजह से वो वर्ल्ड में विभिन्न जो न्यू एनर्जी रिसोर्सेज हैं जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और ये सब जो दो तो दूसरी कंट्रीज़ के अंदर भी ये सब चीज़ें जा सकती हैं। और ओवरऑल इससे होगा क्या, वेरियस इकोनॉमीज़ की कॉम्पिटिटिवनेस जो है वो बढ़ेगी। ऐसा इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये कुछ बेनिफिट्स है belt and road initiative से रिलेटेड। लेकिन दोस्तों ये सभी बेनिफिट्स जो है ना ये बेकार लगने लगते हैं हमें जब हम ध्यान से china की रणनीति को समझें। क्योंकि आप एक बात बताइए, ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है belt and road initiative, ऐसा china कह रहा है, ठीक है मान लिया। तो अब इंडिया जो है वो तो ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में कभी पीछे हटता ही नहीं है, तो इंडिया को तो साफ तौर से ज्वाइन करना चाहिए था इस प्रोजेक्ट को। और ऐसा भी नहीं है कि इंडिया से इंडिया से इंडिया जो है वो china से चिढ़ता है तो इस वजह से उसने प्रोजेक्ट को ज्वाइन ना करा हो। यहाँ पर चिढ़ने की तो ग्लोबल जब भी कोई प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं तो उसमें चिढ़ने की या कंट्रीज़ के डिफरेंसेस को तो देखा ही नहीं जाता। और इंडिया ने तो आज तक कभी ऐसी फॉरेन पॉलिसी अडॉप्ट करी ही नहीं है कि उसके किसी कंट्री के साथ डिफरेंसेस चल रहे हों। लेकिन ग्लोबल लेवल पर जब किसी प्लेटफॉर्म पर किसी इनिशिएटिव को लॉन्च करा जा रहा हो तो इंडिया पीछे हट गया। लेकिन डेफिनेटली इंडिया के कुछ फॉरेन एक्सपर्ट्स, कुछ पॉलिसी मेकर्स ने आ, कुछ चीज़ें तो देखी होंगी जिसकी वजह से इंडिया को जो है इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन जो है इंडिया पीछे हट गया ज्वाइन करने से। तो वेरियस इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का दोस्तों ये कहना है कि belt and road initiative कुछ नहीं है, ये china के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए सिर्फ एक ये टूल है। china जो है भेस बदलकर ऐसा दिखा रहा है कि वो ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग कर रहा है। अल्टीमेटली उसका एम ये है पूरे वर्ल्ड पर इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से एक तो कंट्रीज़ को डेब्ट ट्रैप के झांसे में फंसा लेना, उनको कर्जदार बना लेना, और जब वो कर्जा चुकाने में असमर्थ हो जाए, फेल कर जाए, तो उनसे पॉलिटिकल लेवरेज की डिमांड करना। जैसे अगर हम लोग कंसर्न्स देखें तो ये कंसर्न्स को देखने के बाद दोस्तों ये जो पोटेंशियल बेनिफिट्स हमने देखी है सारे के सारे बेकार हो जाएंगे। जैसे सबसे पहले एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि ये प्रोजेक्ट जो है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है। जैसे बड़े सारे अफ्रीकन कंट्रीज़ का भी ये कहना है जहाँ पर china इन प्रोजेक्ट्स को लेकर गया कि जो है china जो है अपनी स्ट्रैटेजी और पर्पस बताता ही नहीं है एक तरीके से कि ये कितना ट्रांसपेरेंट रहेगा, क्या रहेगा, कितना पैसा आएगा। अब सबसे बड़ी बात अफ्रीकन देशों को जो लगती है वो लगती है मैन पावर की। मैन पावर की दोस्तों कहने का ये मतलब है कि अगर आपके जो है एम्स एंड एम्बिशंस अच्छे हैं, जैसा कि china क्लेम करता है कि हम अच्छे मकसद से जो है वो प्रोजेक्ट को यहाँ पर बनाने आए हैं, तो ठीक है, अगर आपके इतने ही अच्छे एम्स और एम्बिशंस हैं इस प्रोजेक्ट के लिए तो आप दूसरी कंट्रीज़ में, मान लीजिए आप किसी गरीब कंट्री में, कॉन्गो जैसे अफ्रीका का देश है, काफ़ी गरीब है, आप यहाँ पर किसी प्रोजेक्ट को बनाने जा रहे हैं तो उधर के लोकल सिटीजन्स को एक प्रकार से उस प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व करो ना, वो ज़्यादा अच्छे से अपनी ज्योग्राफी और अपनी टेरिटरी को समझते हैं। तो एक प्रकार से होगा क्या, इससे उस कंट्री में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। जब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी तो उस कंट्री के पास पैसा आएगा, अल्टीमेटली उस कंट्री की जो जीडीपी और जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो होगी, वो बढ़ेगी। और गरीब कंट्रीज़ में सबसे बड़ी जो समस्या रहती है वो रहती है एम्प्लॉयमेंट की, तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट होंगी। लेकिन china दोस्तों करता क्या है कि china से ही बंदे ले जाता है। मतलब कॉन्गो में मान लीजिए अफ्रीका के किसी देश कॉन्गो में जाकर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप हो रहा है, लेकिन जो मैन पावर गई है वो china से निकल कर गई है। तो बड़ी सारी कंट्रीज़ ने जिसमें जिन्होंने china को इन्वाइट करा, तो वो china की इस रणनीति से नाखुश हैं और उनका कहना है कि इस ऐसे किसी प्रोजेक्ट में china जो है ट्रांसपेरेंसी नहीं दिखाता है। उसके बाद डेप्ट ट्रैप डिप्लोमेसी जो कि हमने पॉइंट डिस्कस करा, china बेफिजूल का एक डेट बर्डन क्रिएट करता है, कर्जदार बनाता है कंट्रीज़ को।
और फिर जब वो कर्जदार बन जाती है तो belt and road initiative project के तहत बड़े सारे इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि वो बेफालतू में अननेसेसरी प्रेशर कंट्री पे डालता है ताकि वो पॉलिटिकल लेवरेज गेन कर सकें जो नेशन डिफॉल्ट कर गए china के प्रिंसिपल अमाउंट या फिर इंटरेस्ट अमाउंट पे करने से। सबसे फेमस एग्जांपल जो इसका बड़े सारे सालों से हमें देखने को मिलता है, श्रीलंका में china ने एक इंफ्रास्ट्रक्चर पोर्ट डेवलप करवाया था जिसका नाम था, आप यहाँ पर देखिए, हम्बनतोता पोर्ट, ठीक है। लेकिन जब श्रीलंका फेल कर गया लोन अमाउंट और प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट के साथ उसको वापस चुकाने में कुछ किश्तें नहीं बढ़ सका, तो china ने उसको लोन डिफ़ॉल्ट कहते हुए इसका ये जो पोर्ट था दोस्तों, आप सोच के देखिए, निन्यानवे सालों के लिए हड़प लिया कि 99 ईयर्स के लिए अब ये पोर्ट हमारा है। अब दोस्तों श्रीलंका जैसा कि आप जानते हैं कितने स्ट्रेटेजिक पॉइंट पे लोकेटेड है और उसका ऐसे किसी पोर्ट को हड़प लेना, तो ये साफ साफ रणनीति नहीं है तो क्या है? आप क्यों गए थे वहाँ पर प्रोजेक्ट को डेवलप करने? क्या आपको एक तरीके से पता नहीं था कि यहाँ पर लॉस होगा या नहीं होगा? आप दूसरी कंट्री में जाकर अगर पैसा दे रहे हैं तो आप ऐसे तो पैसा देंगे नहीं। china का मकसद जो दोस्तों इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स ने बताया वो सिर्फ और सिर्फ ये था कि श्रीलंका में ऐसे स्ट्रेटेजिक पॉइंट को ऑक्यूपाई करना हम्बनतोता पोर्ट के नाम में ये था कि वो इंडियन ओशन पे निगरानी रख सके और अगेन इसका मकसद यही है कि अपने वो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को जो है फुलफिल कर सके। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि ऐसे प्रोजेक्ट से एक्सपर्ट्स ये भी बोलते हैं कि china जो है वो सॉवरेनिटी को और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को वॉयलेट करता है। स्पेशली ये पॉइंट आप इंडिया के कंटेक्स्ट में यूज़ कर सकते हैं जब आपसे पूछा जाए कि इंडिया ने belt and road initiative को ज्वाइन क्यों नहीं करा। अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया जाए या मेंस में आपको लिखना पड़े तो आप इसी पॉइंट का सहारा लेकर जो है इसी पॉइंट के कंधे पे बंदूक रख जो है चलाना बंदूक कंधे पे रखकर कि इंडिया ने ये बोला, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि China Pakistan economic corridor project जो belt and road initiative के तहत जो लॉन्च करा china ने पाकिस्तान की सरकार के साथ मिलकर, तो वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर टेरिटरी से होकर गुजरता है जो कि डिस्प्यूटेड टेरिटरी है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। अब इंडिया ये कहता है कि आप जो है एक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी के नाम पर हमारी सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को वॉयलेट कर रहे हैं और इंडिया इसलिए पीछे हट गया था, ठीक है। और दोनों की आपसी सहमति बिल्कुल बन नहीं पाई थी। china ने कई बार इन्वाइट करा था लेकिन सिर्फ इस वजह से इंडिया पीछे हट गया था और इंडिया ने डिसाइड करा था कि हम लोग belt and road initiative को ज्वाइन नहीं करेंगे, कुछ भी हो जाए। उसके बाद एक्सपर्ट्स ये भी बोलते हैं कि china इस प्रोजेक्ट से कुछ नहीं कर रहा है, सिर्फ वो अपनी ग्लोबल डोमिनेंस जो है उसको बढ़ा रहा है, क्योंकि डिजिटल नेटवर्क्स और पोर्ट्स और इन सब का यूज़ करके जो वो है एक अपनी तरीके से, अगर मैं आपको दोस्तों देखो बताऊं, वो कुछ नहीं कर रहा है, वो ना यूएस की हेजिमनी को चैलेंज कर रहा है और ग्लोबल पावर बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है कि ऐसे कर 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 हम जो हैं जीडीपी ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठी कर लेंगे, कंट्रीज़ को कर्जदार बनाकर स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स को ऑक्यूपाई कर लेंगे और ग्लोबल पावर बनने की दिशा में साफ साफ हमें दिख रहा है इन पॉइंट से कि वो china इसी मकसद में आगे लगा हुआ है।
नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों ये है कि china जो है, ऐसा एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि वो अनएथिकल बिजनेस प्रैक्टिसेस यूज़ करता है। जैसा कि आंकड़े बताते हैं कि 89% जो सारे BRI जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे वो चाइनीज़ कंस्ट्रक्शन कंपनी ने एग्जीक्यूट करे चाइनीज़ लेबर को इस्तेमाल करके। अभी हमने डिस्कस करा था कॉन्गो के ऊपर केस में। अरे भाई आप लोकल सिटीजन्स को इन्वॉल्व करो ना, जो वहाँ की लोकल लेबर है उनको इन्वॉल्व करो। इससे होगा क्या, अल्टीमेटली एम्प्लॉयमेंट जो सिचुएशन है उस कंट्री के अंदर इम्प्रूव होएगी, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को डेवलप करने में दोस्तों काफ़ी साल लग जाते हैं, काफ़ी महीने लग जाते हैं। तो एक प्रकार से उनकी बेरोज़गारी जो है वो वहाँ पर दूर होगी जब उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी। अल्टीमेटली उस कंट्री की इनकम जो है उसमें ग्रोथ देखने को हमें मिलेगी। लेकिन china के ऊपर कर वो चार्जेस हैं कि ये अपनी लेबर खुद लेकर जाता है। इसके अलावा बड़े सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें करप्शन और बहुत हाई कॉस्ट के, और उसने बड़ी सारी कंट्रीज़ के साथ सीक्रेट डील कर ली और बताया भी नहीं कि कितना कर्जा आएगा, कितना लोन अमाउंट चार्ज करा जाएगा, कितना इंटरेस्ट चार्ज करा जाएगा, बाद में बताता है। और लास्ट पॉइंट दोस्तों ये है कि एनवायरमेंटल और सोशल रिस्क एसोसिएटेड है china china के बड़े सारे प्रोजेक्ट्स के साथ, क्योंकि china जो है ना एनवायरमेंटल स्टडी नहीं करता। आप कहीं पर भी प्रोजेक्ट बना रहे हो तो आप देखो तो वहाँ की ज़मीन कैसी है, वहाँ की इकोलॉजी को खतरा आएगा कि नहीं आएगा। अब आप ब्राज़ील में जाकर कल को आपने प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी ले ली और आप अमेजन रेन फॉरेस्ट से आप ये कह रहे हो कि हम यहाँ पर जो है रे, रेल रूट निकालेंगे, रेलवेज निकालेंगे। अरे भाई Amazon rain forest lungs of the earth है, लंग्स ऑफ द वर्ल्ड है, आप उनको एक तरीके से अगर हार्म करोगे तो वो जगह नहीं है ना प्रोजेक्ट बनाने वाली या कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च करे जाने वाली। तो यहाँ पर जो china है ना देखता नहीं है कि इकोनॉमी जो एनवायरनमेंट है उसको क्या हार्म होगा, और china प्रॉपर तरीके से स्टडी नहीं करता जल्दबाजी में, क्योंकि एक्चुअली अगर इसका मकसद इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना होता तब तो ये स्टडी करे ना। जब मकसद ही दोस्तों हमने देख लिया कि दूसरा मकसद इसका ग्लोबल पावर बनना, अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को सर्व करना, तो ये क्यों करेगा। फिर एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड्स को ये जो प्रोजेक्ट्स में अपनाता है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर हैं। इसके अलावा लेबर स्टैंडर्ड्स को भी नहीं अपनाता। एक तो हमने देखा कि दूसरी कंट्रीज रिक्वेस्ट करती रह जाती है कि इस प्रोजेक्ट्स में हमारे जो लोकल सिटीजन है वो ज़्यादा अच्छे से समझते हैं, आप तो फिर भी china से आए हो, हमारे लेबर को लो। अगर वो थोड़े बहुत ले भी लेते हैं तो लेबर कोड्स नहीं होती, जैसे जो दोस्तों लेबर वेलफेयर इंश्योर करना पड़ता है आपको कि कल को अगर कोई पुल वगैरह गिर गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। तो china कहता है भाई हमें हम यहाँ पर प्रोजेक्ट बनाने आए थे, इन सब बातों से हमारा कुछ लेना देना नहीं है। अब जब कंट्रीज इसका मकसद समझने लगी Belt and road initiative, तो उन्होंने कहा ठीक है, गलती से हमने जो है china की हामियाँ भरते हुए, देखते हुए कि इतना अच्छा ये प्रोजेक्ट है तो हमने हामी भर दी थी, लेकिन अब हमें china की जो रियल औकात है वो समझ में आ रही है। तो अब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे दोस्तों कुछ emerging alternatives इमर्ज होकर आए हैं कि Belt and road initiative जो कि इतना बड़ा china इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को फाइनेंस करता है, अभी तक कोई कंट्रीज करती नहीं थी, तो क्या इसके कुछ और Alternatives हो सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल हो सकते हैं। एक मिनट।
तो क्या Alternatives इमर्ज होकर आए हैं देखिए, डेवलप कंट्रीज जो है ना दोस्तों, वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को बहुत लंबे समय तक फाइनेंस कर रही हैं। जैसे जापान बड़े सारे प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करता हुआ आया है through Asian development bank ADB की मदद से। लेकिन china जो इतने लार्ज स्केल पर बहुत बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो फाइनेंस कर रहा है, इतना आज तक किसी डेवलप कंट्री ने करा नहीं था। तो अब टाइम ये आ गया है कि china अगर लॉन्च कर सकता है ऐसे किसी प्रोजेक्ट्स को, तो विभिन्न कंट्रीज और ऑर्गेनाइजेशंस को साथ में आना चाहिए और देखना चाहिए कि हम भी क्या ऐसे किसी प्रोजेक्ट्स को लॉन्च लॉन्च कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों दो ऐसे प्लेटफॉर्म्स इमर्ज होकर आए हैं, एक G7 के द्वारा और दूसरा europeanunion के द्वारा। europeanunion का हमने इस आर्टिकल के कंटेक्स्ट में पढ़ा था, Global gateway उसका नाम है, और जो G7 का इनिशिएटिव है दोस्तों उसका नाम है b3w, मतलब बी यहाँ पर तीन बार आएगा, build back better world B3W है क्या? ये भी ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग इनिशिएटिव्स ही हैं, एक स्ट्रैटेजी है, तो ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है दोनों के अंदर, लेकिन फिर भी हम लोग एक बार ही देख लेते हैं। G7 की अप्रोच ये है इस प्रोजेक्ट के तहत कि वो फंड्स को इकट्ठा करे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, स्पेशली लो और मिडिल इनकम कंट्रीज में। सिमिलरली eu की स्ट्रैटेजी ये है कि वो लोगों से और कंट्री से कनेक्ट करे एक स्मार्ट, एक सस्टेनेबल और एक फेयर वे में। अब इसके लिए दोनों कंट्रीज के कुछ दोस्तों गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं कि हमें गुड गवर्नेंस को अपनाना है, क्लाइमेट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स हैं होने चाहिए, जो पार्टनरशिप्स हैं कंट्रीज़ के बीच में वो अच्छी रहेंगी, स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप्स रहेंगी। फिर ये प्रोजेक्ट्स के अंदर जो है वैल्यूज़ को देखा जाएगा, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को रिस्पेक्ट करा जाएगा। जैसे अगर आप यहाँ पर देखिए तो europeanunion का ये वाला जो ये प्रोजेक्ट है, तो इसने साफ तरीके से, जैसे हमने ऊपर क्या पॉइंट डिस्कस करा था कि china तो बताता नहीं है, वो ट्रांसपेरेंसी के साथ इन प्रोजेक्ट्स को लेकर नहीं आता, लेकिन इन्होंने साफ तरीके से बोल रखा है कि हम लोग गुड और इफेक्टिव तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ लेकर आएंगे, सिक्योरिटी पे कंट्रीज़ की बहुत ज़्यादा फोकस रखा जाएगा, प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व करा जाएगा, और ये प्रोजेक्ट जो होंगे क्लाइमेट फ्रेंडली होंगे। ठीक है, तो ये कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं जो कि इन प्रोजेक्ट्स के साथ जो है इमर्ज होकर आए हैं। अब दोनों ऑर्गेनाइजेशंस ने ये बोला है, इंस्टीट्यूशंस ने ये बोला है कि इस प्रोजेक्ट के लिए जो कि फंडिंग आएगी, पैसा कहाँ से आएगा, तो यूरोपियन G7 ने तो बोला है कि वो बायलेटरल, मल्टीलेटरल और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से पैसा इकट्ठा करेंगे। स्पेशली प्रोजेक्ट को फाइनेंस करा जाएगा एक एजेंडा के तहत जो कि लॉन्च हुआ था दोस्तों कुछ साल पहले, अदिस अबाबा एक्शन एजेंडा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताइए ये अदिस अबाबा है क्या और ये कहाँ पर है, ठीक है। फिर europeanunion ने बोला है कि वो फंडिंग करेंगे। जैसे europeanunion दोस्तों आप जानते हैं 27-28 कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, ठीक है, तो वो उनके मेंबर स्टेट्स ऐसे प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करेंगे। और स्पेशली europeanunion का एक बैंक है यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक, और दूसरा European bank for reconstruction development, वो वो और जो प्राइवेट फंड्स हैं वहाँ से पैसा आएगा ऐसे किसी प्रोजेक्ट्स को लॉन्च करने के लिए। जो G7 ने अपने b3w project में बताया, उसने बताया कि चार फोकस, चार एरियाज पे हम लोग फोकस करेंगे, climate, health and health security, digital technology और gender equality and equality. Similarly europeanunion ने बताया कि वो पांच एरियाज पे फोकस करेंगे, digital health, climate and energy, transport, health हेल्थ और एजुकेशन एंड रिसर्च सेक्टर्स। अब दोस्तों जो ये अभी रिसेंटली हाल ही में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़, ठीक है, जो कि क्लाइमेट चेंज के लिए एक अहम इनिशिएटिव है जो कि हर साल जिसकी मीटिंग होती है, तो CoP26 की मीटिंग में यूनाइटेड किंगडम ने एक इनिशिएटिव लॉन्च करा था जिसका नाम है क्लीन ग्रीन इनिशिएटिव। तीन बिलियन पाउंड के साथ इस इनिशिएटिव को जो है यूके ने लॉन्च करा था क्लाइमेट फाइनेंसिंग करने के लिए, ताकि ग्रीन ग्रोथ जो है डेवलपिंग कंट्रीज में आ सके अगले पाँच साल में। तो अब ये सारे इनिशिएटिव में दोस्तों जो कि हमने b3w पढ़ा, european union का जो हमने आ, ये वाला स्ट्रेटजी पढ़ी और स्पेशली यूके का ये जो क्लीन ग्रीन इनिशिएटिव पढ़ा, ये एक तरीके से ट्रांसपेरेंट है। इन्होंने सब कुछ बताया कि कितना पैसा आएगा, कहाँ से आएगा, क्या प्रिंसिपल्स को फॉलो करा जाएगा। अपने स्ट्रेटजी में साफ तरीके से इन्होंने बताया भी है कि गाइडिंग प्रिंसिपल्स को क्या फॉलो करा जाएगा। तो ये build back better G7 के द्वारा, Global gateway EU के द्वारा और ये क्लीन ग्रीन इनिशिएटिव यूके के द्वारा, ये कुछ इमर्जिंग ऑल्टरनेटिव्स हैं जो कि belt and road initiative जो कि अभी तक करता आता था ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस करने की दिशा में। तो अब ये सारे नेशंस भी जो हैं और ये सारे ऑर्गेनाइजेशंस मिलकर ये सारा जो है कदम उठा सकते हैं कि कैसे वो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस करेंगे ग्लोबल लेवल पर, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि अब इंडिया के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ है इस ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में। तो देखिए जी ट्वेंटी का दोस्तों एक इनिशिएटिव है जिसको आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है ये। इसकी एक रिपोर्ट है global infrastructure outlook outlook report, G twenty का ये इनिशिएटिव है। इस रिपोर्ट में साफ तौर पर यह बताया गया था कि 2040 तक जो ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, उसके अंदर गैप रहेगा कि एक्चुअल इन्वेस्टमेंट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप के द्वारा करी कितनी जाती है और ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर नीड्स के लिए कितना पैसा चाहिए, तो उसमें गैप आ रहा है 15 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स का। अब अगर दोस्तों गैप आ रहा है तो ऑब्वियस ही बात है इंडिया जो है, इंडिया को एक स्पेस मिल गया कि इंडिया भी कुछ कंट्रीब्यूट कर सके ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में, और इंडिया ने किया भी। 2017 में इंडिया और जापान ने साथ में मिलकर दोस्तों इंपॉर्टेंट है आप याद रख सकते हैं, एक Asia Africa growth corridor India ने लॉन्च करा था, लेकिन बात वही है ये ठंडे बस्ते में चला गया और इंडिया ने ज़्यादा इसके ऊपर इनिशिएटिव जो है लिया नहीं। देखिए दोस्तों china को तो सभी ने देख लिया कि वो जो ये प्रोजेक्ट्स लॉन्च कर रहा है वो अपने जियो इकोनॉमिक, जियो पॉलिटिकल और स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए यूज़ कर रहा है belt and road initiative के नाम पर। अब जो है इसकी वजह से इंडिया को ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल गई है ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में, क्योंकि इंडिया दोस्तों साफ तरीके से आपको आप समझ ही पा रहे होंगे कि ज़्यादा जो ट्रस्ट है वो पैदा कर सकता है। स्पेशली ये जो Global gateway europeanunion के द्वारा ये जो प्रोजेक्ट है इंडिया जो है इसको ज्वाइन ज़रूर करेगा और ऐसे पहले भी ईयू के साथ इंडिया जो है एक प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर चुका है जिसका नाम है कॉम्प्रीहेंसिव कनेक्टिविटी पार्टनरशिप, ताकि इसका मकसद ये था कि europeanunion और इंडिया साथ मिलकर एक सस्टेनेबल और रेजिलिएंट प्रोजेक्ट जो है लॉन्च करें अफ्रीकन देशों में, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में और इंडो पैसिफिक में आ, आ, जो भी लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं वहाँ पर। और वहाँ पर स्पेशली फोकस ये करा गया था कि डिजिटल कनेक्टिविटी, एनर्जी, ट्रांसपोर्ट और people to people connectivity ensure होनी चाहिए। अब ये जो G7 का b3w है ना, इंडिया लाइकली है कि इसको ज्वाइन करेगा इस इनिशिएटिव को, क्योंकि इसके जो प्रिंसिपल्स हैं और ये एक इंडिया को जो स्पेस ऑफर कर रहा है, तो ये इंडिया की एक जो डेमोक्रेटिक अप्रोच है बिल्कुल उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। इंडिया यही चाहता था कि ऐसा कोई प्रोजेक्ट आए जिसमें इंडिया को एक स्पेस मिले। सबसे बड़ी बात तो इसके कुछ फ़ायदे ये हैं कि ये एक काउंटरवेट की तरह काम करेगा जो कि china की डोमिनेंस जो है एशिया में बढ़ती चली जा रही है। उसके बाद इस प्रोजेक्ट में अभी हमने देखा था दोस्तों, दोनों G7 और EU के प्रोजेक्ट में उन्होंने अपने प्रिंसिपल्स में साफ तरीके से जाहिर करा है कि वो कैसे डेमोक्रेसी, फ्रीडम, ह्यूमन राइट्स को रिस्पेक्ट करते हैं, ये प्रोजेक्ट कितना वायबल होगा, कितना ट्रांसपेरेंट है और रूल बेस्ड कनेक्टिविटी सिस्टम है कि दूसरी कंट्रीज में प्रॉपर तरीके से अगर आप जा रहे हो तो जिम्मेदारी लेकर जा रहे हो, यू शुड फॉलो रूल्स। और स्पेशली इंडिया को दोस्तों ये पता है कि लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में और डेवलपिंग कंट्रीज़ में और स्पेशली जो अफ्रीका के काफ़ी सारे देश जो कैटेगरी में आते हैं, लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ की कैटेगरी में, वहाँ पर कोविड नाइन्टीन के बाद जो महामारी जो आई है जिसकी वजह से बड़ी सारी कंट्रीज़ की जो इकोनॉमिक ग्रोथ जो पीछे जाने लगी है, अब इंडिया को एक सोशल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस एक लीडर के तौर पर जो है इंडिया इमर्ज होकर आ सकता है कि इंडिया ऐसे नेशंस की हेल्प करने के लिए तैयार है। और इसके अलावा बायलेटरल तरीके से मतलब वन टू वन एंगेज होकर भी इंडिया जो है वो क्या कहते हैं इन प्रोजेक्ट्स को लॉन्च कर सकता है। जैसे वर्ल्ड में एक डिस्ट्रस्ट का माहौल जो है दोस्तों क्रिएट हो गया china के खिलाफ, china के belt and road initiative के खिलाफ, स्पेशली जैसा कि हमने देखा श्रीलंका में हम्बनतोता पोर्ट के साथ जो कि ये करा china ने। तो अब जो इंडिया है ना वो इस गैप को फिल कर सकता है कि अभी तक जो अफ्रीकन और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज जो china के ऊपर डिपेंडेंट थी, china को इन्वाइट करती थी कि आप हमारे देश में आके डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च करो, ये ट्रेडिशनली स्पेस china के द्वारा ऑक्यूपाई करा जाता था। लेकिन अब इंडिया जो है एक भरोसेमंद पार्टनर इमर्ज होकर आ सकता है बायलेटरली इन कंट्रीज में ऐसे किसी प्रोजेक्ट्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। अब दोस्तों नेशंस को ना कुछ हर्डल्स जो हैं वो फेस करने पड़ते हैं जब भी ऐसा कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होता है। स्पेशली इंडिया के सामने क्या दिक्कतें हैं कि इंडिया में ना पॉलिसी कोऑर्डिनेशन काफ़ी ज़्यादा वीक रहता है कि कोई प्रोजेक्ट में अगर इम्प्लीमेंटेशन कुछ करनी है तो जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो महीनों के लिए उस पॉलिसी को लेकर बैठ गए कि किस वे में प्रोसीड करना है, क्या करना है। अब इतना टाइम दूसरी कंट्रीज जो है उतना पेशेंस उनके पास होता नहीं कि वो उतना वेट कर सकें। फिर बात आती है दोस्तों कैपिटल की कमी अक्सर जो है वो इंडिया में देखने को मिलती है। फिर इंडिया को ये लगता है कि अगर वो किसी प्रोजेक्ट पे इन्वेस्ट इन्वेस्ट करेंगे तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा पुअर रहेगा, और बड़े सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं इंडिया को ऐसा लगता है कि उसकी डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज़ हैं इससे हार्म होंगी, तो इंडिया जो है ऐसा कोई इनिशिएटिव लेता ही नहीं है, ऐसा इनिशिएट ही नहीं करता। अब ये जो रोड ब्लॉक्स हैं इसी के लिए राइटर जो है वो हमें वे फॉरवर्ड जो सजेस्ट करते हैं कि सबसे बड़ी बात तो हमें जो है अपनी पॉलिसी कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूव करना होगा, ताकि हम लोग ध्यान दें कि किस तरीके से high impact infrastructure development project जो है उनको लॉन्च करा जाए। ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेस को हमें सिंपल बनाना होगा ताकि वो प्रोजेक्ट जो हैं कुछ इंप्लीमेंटेशन, कुछ पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स वो एक ब्यूरोक्रेटिक वेब में फंसे ना रह जाएँ। मतलब एक तरीके से आप जानते होंगे दोस्तों रेड टेपिज्म का कंसेप्ट कि जिसकी वजह से ब्यूरोक्रेसी बहुत स्लो बिहेव करता है और वो आगे जो है जल्दी जल्दी काम हो नहीं पाता, तो ये आ, करने की ज़रूरत है। उसके अलावा हमें जो प्रोजेक्ट्स की वायबिलिटी है उसको एनहेंस करने की ज़रूरत है ताकि इकोनॉमिक कॉपरेशन जो हो वो प्रमोट हो सके, क्रॉस बॉर्डर इन्वेस्टमेंट हो सके, दूसरी कंट्रीज़ के साथ हमारी जो सप्लाई चेन इनिशिएटिव है, जो इंटीग्रेशन है उसको डीप करा जा सके। स्पेशली कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर जो भी इम्पैक्ट आया है स्पेशली डेवलपिंग इकोनॉमीज़ के ऊपर, तो इंडिया जो है ऐसी कंट्रीज़ की हेल्प करे। और फिर उसके बाद कैपिटल डेफिशिएंसी को ओवरकम करा जा सकता है कैसे, बायलेटरल और मल्टीलेटरल फाइनेंशियल इंटीग्रेशन करके इंडिया लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ वर्क करे और प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व करे अपने फाइनेंसिंग मॉडल में जब भी वो किसी दूसरे देश में जो है प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस कर रहा हो। उसके अलावा डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को प्रमोट करने की दोस्तों बात करी गई है कि पीपल टू पीपल एक्सचेंजेस होने चाहिए, जिसके अंदर कुछ लोगों के बीच में जो है वो ट्रस्ट और जो कॉन्फिडेंस गेन हो और एक नेशन के लोग जो हैं वो दूसरे नेशन में जब वो प्रोजेक्ट लेकर वो जाएं तो वो आपसी सहमति से सहयोग कर कर कि ये एक ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप हो रहा है दूसरी कंट्री में, इससे हमारी और उनकी कनेक्टिविटी बढ़ेगी, ये लोगों के अंदर जो है ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस को जगाना पड़ेगा। अब दोस्तों राइट में लास्ट में राइटर जो है ना वो एक बात बोलते हैं कि इन एक्सटर्नल इनिशिएटिव्स को देखते हुए कि इंडिया दूसरी कंट्रीज़ की हेल्प करता जाए करता जाए, इंडिया को ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारी डोमेस्टिक कैपेबिलिटीज़ में भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है काफ़ी ज़्यादा लैक कर रहा है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से हमें भी ज़रूरत है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने की, ठीक है। तो राइटर जो है एक तरीके से लास्ट में ना टॉन्ट करते हुए इस बात को ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन ठीक है, अच्छा आर्टिकल था जो कि हमने कवर करा और यहाँ तक हमारा ये पूरा का पूरा सेकेंड जो टॉपिक है वो दोस्तों कवर हो चुका है। तो इंटरनेशनल रिलेशंस के कंटेक्स्ट में अभी तक हम लोग जो दोस्तों ये हैं ये दो आर्टिकल्स को कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से हमने कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हम लोग बात करेंगे जी ट्वेंटी के बारे में। तो आज की डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.